स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग ट्रेडिंग करते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो स्टॉक मार्केट में पैसे गंवा देते हैं। तो आपको स्टॉक मार्केट में successful trader बनने के लिए क्या चीज़ें चाहिए? सबसे पहले तो कॉम्बिनेशन ऑफ स्किल, दूसरा है नॉलेज और तीसरा है डिसिप्लिन। ये तीन चीज़ें अगर आपके पास होंगी तो आप स्टॉक मार्केट में सक्सेसफुल होने के राह पे जाते हो। इसके अलावा भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहली स्टेप जो करनी है आपको, अगर स्टॉक मार्केट में आप बिगिनर हो या फिर अभी-अभी आपकी जर्नी चालू की है, अपने आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो, तो सबसे पहले आप स्टॉक मार्केट या फिर फाइनेंशियल मार्केट के बारे में सीखना शुरू करिए। क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आपको करनी होती है तो उसको पहले सीखना होता है, चाहे वो ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज हो, रिस्क मैनेजमेंट हो, या फिर स्टॉक मार्केट की और भी चीज़ें हैं जैसे कैंडलस्टिक पैटर्न हो गया या फिर चार्ट पैटर्न हो गया, या फिर आप कोई और चीज़ तरीके से प्राइस एक्शन के तरीके से अगर, अ, मार्केट में इंटर करना चाहते हैं तो पहले उसे आपको सीखना चाहिए। फाइनेंशियल मार्केट अगर आप नहीं सीखोगे और रैंडमली किसी टिप्स के ऊपर या फिर किसी व्हाट्सएप ग्रुप या किसी टेलीग्राम के ऊपर डिपेंड रहोगे तो आपका पैसा लूज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो successful trader बनना है तो पहले सीखना पड़ेगा, क्योंकि हमें तो पता है इंजीनियरिंग भी करते हैं तो चार साल हमें वहाँ पे देने पड़ते हैं। तो अगर आप सीखने के लिए कुछ साल नहीं दोगे तो आपके लिए वो एक फेल्योर का चांस हो जाता है। तो आपको ये नहीं करना है। सबसे पहले अगर आप मार्केट में नए आए हो तो सीखना बहुत ज़रूरी है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे आता है कि आपके पास एक ट्रेडिंग प्लान होना बहुत ज़रूरी है। अब ट्रेडिंग प्लान जो आप बनाते हो उस ट्रेडिंग प्लान के साथ आपको स्टिक रहना है। ऐसे नहीं कि ये ट्रेडिंग प्लान नहीं चल रहा है तो दूसरा कोई बना लेते हैं, रोज़ नया प्लान नहीं बनाया है। आपको एक strategy बनानी है, एक प्लान बनाना है और उस प्लान के साथ जाना है। उसमें चेंजेस करना पड़े तो चल जाएगा, लेकिन आपके गोल को, आपका जो प्लान है वो आउटलाइन करना चाहिए। उसमें रिस्क मैनेजमेंट आ गया, टेक्निकल एनालिसिस आ गया, या फिर और भी कोई आप करते हो जैसे कि स्टॉप लॉस लगाना हो गया, टारगेट लगाना हो गया, रिस्क कितनी लेनी है, रिवॉर्ड कितना रखना है, ये सारी चीज़ें हो गई। या फिर आप कौन से टाइप के ट्रेड लेना चाहते हो, आप स्विंग ट्रेड लेना चाहते हो, आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हो, ये सारा आपका पहला प्लान में डिफाइन होना चाहिए। अगर आप स्टेप बाय स्टेप जाते हो और प्लान के साथ आप, अ, आगे बढ़ते हो तो एक successful trader बनने में आपको ज़्यादा देर नहीं लगती। तीसरा पॉइंट यहाँ पे आता है रिस्क मैनेजमेंट का। आप कितना रिस्क लेना चाहते हो, आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे प्लेस होना चाहिए, आपकी लिमिट क्या है रिस्क लेने की, या फिर आप ग्रीडी तो नहीं हो जाते, क्योंकि स्टॉक मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है फियर एंड ग्रीड। जहाँ पे आप फियर हो जाते हो वहाँ पे आप निकल जाते हो और उसके आगे मार्केट बढ़ जाता है। जहाँ पे आप ग्रीडी हो जाते हो और ज़्यादा पैसा चाहिए और ज़्यादा प्रॉफिट आना चाहिए, ऐसे अगर बैठते हो तो वहाँ से मार्केट नीचे आता है और आपका स्टॉप लॉस हिट कर देता है और पैसा आपका लूज हो जाता है। तो आपका जो रिस्क मैनेजमेंट है वो प्रॉपर होना चाहिए। कितनी रिस्क आप लेना चाहते हो, किस तरीके से आप स्टॉप लॉस लगाते हो, लिमिट आपके लॉसेस कैसे करते हो, ये बहुत ज़रूरी। चौथा पॉइंट यहाँ पे है कि आपको न्यूज़ पे भी अपडेट रहना है, पर्टिकुलर स्टॉक में या फिर पर्टिकुलर मार्केट में, जैसे यूएस का मार्केट हो गया या फिर यूके का मार्केट हो गया, जापान का मार्केट हो गया, तो इन मार्केट्स में क्या चल रहा है, किस तरीके के अपडेट्स आ रहे हैं। जैसे कि फ़िलहाल में कोरोना के नए फिर से अपडेट आने लग गए चाइना से, तो मार्केट फॉल हो गया। तो ऐसे अपडेटेड रहना है आपको न्यूज़ को लेके, सिर्फ ग्लोबल न्यूज़ को फॉलो नहीं करना है आपको, उस पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में भी न्यूज़ अगर कोई आती है, जैसे पिछले दिनों आया था कि टीसीएस में कोई बायबैक आ गया था या फिर आईएक्स का शेयर बायबैक करने वाला था, तो ये सारी चीज़ें भी आपको मदद करती है पर्टिकुलर स्टॉक की मूवमेंट पकड़ने में, या फिर न्यूज़ क्या आ रही है, मैनेजमेंट के डिसीजंस क्या है, कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है, इलेक्शन की न्यूज़ हो या फिर कोई और न्यूज़ हो, तो न्यूज़ के साथ भी आपको थोड़ा सा अपडेट रहना है। बिजनेस न्यूज़ के साथ थोड़ा सा अपडेट ज़्यादा रहना है आपको। पॉलिटिकल न्यूज़ से कोई लेना देना नहीं होता है मार्केट का, वो एक दिन का रिएक्शन होता है, वो आता है और चला जाता है। लेकिन बिजनेस न्यूज़ रहेगी, ग्लोबल न्यूज़ रहेगी या पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में कोई न्यूज़ रहेगी तो उसमें आपको अपडेट रहना है, वो आपको मदद कर सकती है वोलेटिलिटी पहचानने में। और अगर गैप अप गैप डाउन होता है तो उस न्यूज़ के बेसिस पे आप पता लगा सकते हैं कि क्यों हुआ है ये गैप अप या फिर गैप डाउन। पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको हर बार फॉलो करना है, चाहे आप इंट्राडे ट्रेडर हो, चाहे आप स्कैल्पिंग करते हो, चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग करते हो या लॉन्ग टर्म के लिए आपकी पोजीशन होल्ड करते हो या फिर होल्डिंग में पोजीशन रखते हो, तो वो है डिसिप्लिन। आपको आपके प्लान के साथ डिसिप्लिन रहना है, ओवर ट्रेडिंग नहीं करनी है। अगर आप तय करते हो कि मैं दिन में सिर्फ तीन ही ट्रेड लूँगा और तीन में से दो ट्रेड में स्टॉप लॉस अगर हिट हो जाता है तो आप ट्रेड नहीं करोगे। ओवर ट्रेड करके मार्केट से फाइट नहीं करोगे, जहां पे ट्रेंड जा रहा है उसी ट्रेंड के साथ ट्रेड करोगे। अगर आप इस तरीके का डिसिप्लिन फॉलो करते हो, आपके प्लान को फॉलो करते हो, तो आप एक successful trader बनने की जर्नी में एक स्टेप आगे चले जाते हो। आपके इमोशंस को आपके ट्रेड के ऊपर हावी नहीं होने देना है। अगर आपने ट्रेड लिया है तो पीएनएल बंद करके रखना है और चार्ट को फॉलो करना है, तब आपके इमोशंस आपके ऊपर हावी नहीं होंगे। अगर आप इमोशनल हो जाते हो किसी पर्टिकुलर ट्रेड में, ज़्यादा लॉस दिख गया तो इमोशन आ जाते हैं, ज़्यादा प्रॉफिट दिख गया तो भी इमोशंस आपके आ जाते हैं। तो इमोशन लेस ट्रेडिंग करना है और ओवर ट्रेडिंग को अवॉइड करना है। छठा पॉइंट यहाँ पे आता है कि हम्बल रहना है। जितना हम्बल रह सको उतना हम्बल रहो, मार्केट के साथ फाइट मत करो। अगर कोई मिस्टेक करते हो तो उसे राइट डाउन करो और उस मिस्टेक को रिपीट मत करो, उसको सुधारने की कोशिश करो। कोई भी अगर ट्रेडर बनना चाहता है तो एक रात में उसे सक्सेसफुल सक्सेस नहीं मिलती है, उसको टाइम देना पड़ता है और उसके लिए अपने जो मिस्टेक्स होते हैं उसके ऊपर उसको काम करना होता है। अगर आप मिस्टेक्स नहीं सुधारोगे, वैसे ही रहोगे और मार्केट को दोष देते रहोगे ना, तो आपका कैपिटल बहुत जल्द खत्म हो जाएगा और मार्केट से आप निकल जाओगे।
इसके साथ साथ अगर कोई strategy में चेंजेस अगर करनी पड़े तो वो आपको टाइम बाय टाइम करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हो गया कि ब्रेकआउट ब्रेकिंग ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन की strategy कभी वर्कआउट नहीं होती, फेकआउट निकल जाता है, वहाँ से स्टॉक रिवर्स हो जाता है। कोई इंडिकेटर की आपने strategy बनाई है तो इंडिकेटर की strategy कभी कभी वर्कआउट नहीं होती है, तो उसमें आपको चेंजेस करने पड़ते हैं। तो अगर टाइम बाय टाइम अगर ये आप चेंजेस करते हो तो भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मेरी strategy है ये वर्कआउट होनी ही चाहिए, मार्केट कहाँ कैसे रिवर्स हो सकता है यहाँ पे। ऐसे मार्केट के साथ फाइट नहीं करनी है। अगर आपको चेंजेस करने पड़े तो strategy के साथ थोड़े बहुत चेंजेस आप कर सकते हो। अगर strategy काम नहीं कर रही है तो थोड़े से चेंजेस करके, थोड़ी सी strategy बदल के आप उसे बैक टेस्ट करके फिर से यूज़ कर सकते हो, आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। सातवां पॉइंट है यहाँ पे कि आपके जो मेंटर है या फिर सीनियर ट्रेडर रहते हैं, एक्सपर्ट्स ट्रेडर रहते हैं, प्रो ट्रेडर रहते हैं, उनके साथ आपको कॉन्टैक्ट बना के रखना है। उनकी क्या गलती हुई है वो अगर आपको बताते हैं तो आपको वो मदद कर सकती है वो गलती रिपीट ना करने के लिए। तो उनके साथ कम्युनिकेशन मिला के रखना है, किस तरीके से वो ट्रेड लेते हैं, किस तरीके से इमोशनल कंट्रोल करते हैं, किस तरीके से आ, वो रिस्क मैनेजमेंट करते हैं, स्टॉप लॉस लगाने का तरीका क्या है, वो उनसे आपको सीखना चाहिए। क्योंकि अगर एक एक्सपीरियंस ट्रेडर आपका मेंटर हो तो आपको ट्रेडिंग जर्नी में काफ़ी मदद करता है। हमेशा वो आपको मोटिवेट करता है, उसकी गलतियों से आपको सीखने के लिए मिलता है, उसका एक्सपीरियंस जो होता है वो आप यूज़ कर सकते हो आपकी ट्रेडिंग जर्नी में आपको खुद को बेहतर बनाने के लिए। तो मेंटर होना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे अगर मेंटर आपके पास है, जहाँ से भी आपने सीखा है, उनको आप अगर मेंटर मानते हो तो उनको कम्युनिकेट करिए, उनके साथ कम्युनिकेट कीजिएगा और उनसे हमेशा कुछ ना कुछ सवाल पूछिएगा, मदद लीजिएगा। तो अगर ये करते हो तो आप एक हम्बल ट्रेडर बन जाते हो और दूसरों की गलती से आप सीख भी बहुत जल्दी जाते हो यहाँ पे। और सबसे आखिरी पॉइंट है, ये जो मैंने अभी सात पॉइंट आपको बताए हैं वो आपको वन बाय वन फॉलो करने हैं। आपका डेली रूटीन आपको फॉलो करना है। ऐसे नहीं कि आज प्रॉफिट हुआ तो कल प्रॉफिट होना ही है। आपका अगर आज प्रॉफिट हो गया तो कल प्रॉफिट नहीं भी हो सकता है। तो गिव अप नहीं करना है, आपके प्लान के साथ स्टिक रहना है, आपको रूटीन फॉलो करना है। जो भी प्लान आप बनाते हो, आप डेली प्लान, जो प्लान ऑफ द डे है आपका ट्रेडिंग का, वो आपको रोज़ बनाना चाहिए। कहाँ गलती हुई है उसको आपको लिख के रखना चाहिए और वो गलती दोबारा नहीं करनी चाहिए। अगर ये स्टेप आप फॉलो करते हो और उसके साथ साथ अच्छे strategy बना के ट्रेडिंग करते हो तो आप एक successful trader बहुत ही जल्द बन जाओगे। बाकी वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट में बता देना। वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।